उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बने lulu mall को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। लखनऊ के सुशांत गोल्फ सिटी में 11 एकड़ में करीब 2000 करोड़ रुपए की लागत से बना शॉपिंग मॉल कभी नमाज पढ़ने तो कभी हनुमान चालीसा के पाठ करने को लेकर सुर्खियों में रहा है। वहीं अब रामपुर से विधायक और सपा के वरिष्ठ नेता आज़म खान ने lulu mall के मालिक को राष्ट्रीय स्वयं संघ यानी कि आरएसएस का फंड रेजर बताया है। साथ ही lulu mall में हुई नमाज को लेकर बीजेपी और आरएसएस की साजिश बता दिया। सपा नेता आज़म खान ने एक बातचीत के दौरान कहा कि lulu mall के मालिक का आरएसएस से सीधा संबंध है। lulu mall के मालिक आरएसएस के लिए धन जुटाने का काम करते हैं और वो राज्य में सांप्रदायिक हिंसा पैदा करना चाहते हैं। आज़म खान ने कहा कि लुलु नाम का अरबी में कोई शब्द ही नहीं है। उन्होंने कहा कि lulu mall के ही लोग कुछ लोगों को नमाज के लिए लेकर आए थे और इसी कारण सारा विवाद खड़ा हुआ और बयानबाजी हुई थी। ऐसे में अब इसका नाम बदलना चाहिए, लेकिन वो इस नाम से कमा रहा है, इसलिए वो नाम नहीं बदलेगा। वो अपने गिरेवान में मुंह डाले और फिर वो जवाब दे, हमसे इस मुद्दे पर जवाब नहीं लिया जाए। हालांकि lulu mall के जिस मालिक को आज़म खान ने आरएसएस का फंड रेजर बता रहे हैं, उन्हें लखनऊ में मॉल बनाने के लिए जमीन सपा सरकार में ही उपलब्ध कराई गई थी। लखनऊ में बने देश के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल को सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने समाजवादी सरकार की बड़ी उपलब्धि बताया था। लखनऊ में 11 जुलाई को lulu mall का मुख्यमंत्री योगिadityanath ने उद्घाटन किया था। उसी समय अखिलेश यादव ने कहा था कि उत्तर प्रदेश में बने राज्य के सबसे बड़े फूड पार्क lulu mall के लिए जमीन हमारी सरकार में दी गई थी। उन्होंने दावा करते हुए कहा था कि मैं तारीख बता सकता हूं कि हमारी सरकार में दुबई की कंपनी लुलु ग्रुप को लखनऊ में मॉल खोलने के लिए कब जमीन दी गई, कब शिलान्यास हुआ और कैसे पूरा इन्वेस्टमेंट आया। अखिलेश यादव एक तरफ lulu mall को लेकर अपनी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि बता रहे हैं, तो दूसरी तरफ azam khan शॉपिंग मॉल के मालिक को संघ का फंड रेजर करार दे रहे हैं। ऐसे में अगर lulu mall के मालिक आरएसएस के लिए धन जुटाने का काम करते हैं तो फिर अखिलेश ने उन्हें कैसे शॉपिंग मॉल बनाने के लिए जमीन उपलब्ध कराई, जिसको लेकर अब सपा पर ही सवाल खड़े हो सकते हैं। बता दें कि इस महीने की शुरुआत में लखनऊ में lulu mall के उद्घाटन के बाद कुछ लोगों ने वहां नमाज अदा की थी, जिसके बाद विवाद खड़ा हो गया था। इसके विरोध में कुछ हिंदू संगठन सड़क पर उतर आए थे और मॉल में हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहते थे। Desk report, DK News.